हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Welcome to my YouTube channel. पिछली वीडियो में हम पार्ट वन में हमने पढ़ा था वंशागति मीन्स हेरिडिटी की हेरिडिटी के बारे में हमने अध्ययन किया था। आज की इस वीडियो में हम संकरण मीन्स हाइब्रिडाइजेशन के बारे में अध्ययन करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। सबसे पहले हम बात करते हैं कि संकरण क्या होता है, मीन्स हाइब्रिडाइजेशन, हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है। आनुवांशिक रूप से भिन्न दो जीवों के मध्य जनन की क्रिया को संकरण कहते हैं। मीन्स जो जीव हैं वह आनुवांशिक रूप से तो अलग-अलग होंगे, लेकिन जो इनकी स्पीसीज है वो समान होगी। इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? संकरण कहते हैं। इसमें, इसमें किसमें? संकरण से उत्पन्न संतति को संकर मीन्स हाइब्रिड कहते हैं। जो संकरण से जो उत्पन्न संतति होगी उसको हम संकर या हाइब्रिड के नाम से जाना जाता है। और जो संकर में संकर जो जाति उत्पन्न होगी उसमें जो नए गुण आएंगे उस नए गुणों को क्या कहेंगे? संकरोज। यानी जो इसमें उत्पन्न संतति को संकर कहते हैं और संकर से उत्पन्न जो नए गुण आएंगे उसको हम संकरोज नाम से जाना जाता है। इसके बाद में हम यहाँ पर एक शब्द आया था जनन, कि ये क्या होता है। चलिए कि इसकी परिभाषा देखते हैं कि जनन क्या होता है। किसी भी जीव द्वारा, यानी कोई भी जीव के द्वारा अपने समान नए जीव को उत्पन्न करना क्या कहलाता है? जनन कहलाता है। यानी किसी भी जीव द्वारा अपने समान नए जीव की उत्पत्ति करना क्या कहलाता है? जनन कहलाता है। संकरण को स्टार्ट करने से पहले कुछ महत्वपूर्ण परिभाषाओं के बारे में अध्ययन कर लेते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशन के बारे में अध्ययन करते हैं। सबसे पहली परिभाषा है समयुग्मजी मीन्स होमोजाइगस किसे कहते हैं, होमोजाइगस या समयुग्मजी क्या होता है। ऐसे जीव जिसमें पाए जाने वाले दोनों युग्मक समान हो समयुग्मजी कहला। ऐसे जीव जिसमें पाए जाने वाले दोनों युग्मक क्या हो? समान हो, क्या कहलाता है? समयुग्मजी कहलाता है। और ऐसी पीढ़ी को समयुग्मजी पीढ़ी कहते हैं। यानी जो समयुग्मकी युग्मक समान होंगे इसमें और इससे जो उत्पन्न पीढ़ी होगी उसको हम समयुग्मजी पीढ़ी के नाम से जाना जाता है। For example capital T capital T, ये समयुग्मजी है, मीन्स ये समान है, यानी कि ये स्मॉल टी कैपिटल टी और स्मॉल टी नहीं है। अगर ये कैपिटल टी और स्मॉल टी होते तो ये विषमयुग्मजी पीढ़ी हो जाती, लेकिन ये समयुग्मजी है, ये समान है। यहाँ पर ये देख लो, ये भी समान है, capital R small R small R capital R capital R small T small T.
अब दूसरी परिभाषा की हम बात करते हैं कि विषम युग्मजी मीन्स हेटेरोजाइगस किसे कहते हैं। ऐसे जीव जिसमें पाए जाने वाले दोनों युग्मक, यानी ऐसे जीव जिसमें पाए जाने वाले दोनों युग्मक असमान हो, विषम युग्मजी कहलाते हैं। और ऐसी पीढ़ी को क्या कहते हैं? विषम युग्मजी पीढ़ी कहते हैं। यानी जो युग्मक समान होंगे तो समयुग्मजी पीढ़ी हो जाएगी, और जैसे युग्मक असमान होंगे तो विषम युग्मजी पीढ़ी हो जाएगी। यहाँ पर दोनों युग्मक अलग अलग हैं, यहाँ पर दोनों युग्मक समान हैं। अब हम बात करते हैं एफ वन पीढ़ी की। इसे प्रथम संतति पीढ़ी के नाम से भी जाना जाता है। पैतृक पीढ़ी देखते हैं कि एफ वन पीढ़ी क्या होती है। पैतृक पीढ़ी में परपरागण कराने से प्राप्त जो पीढ़ी होती है वह एफ वन पीढ़ी होती है। अब ये पैतृक पीढ़ी कौन सी हो गई? माता पिता। जो माता पिता होते हैं उसमें परपरागण करवाने से जो प्राप्त पीढ़ी होती है उसे एफ वन पीढ़ी कहते हैं। इसके बाद में हम नेक्स्ट परिभाषा की बात करते हैं। अब हमारी नेक्स्ट परिभाषा है एफ टू पीढ़ी कि एफ टू पीढ़ी किसे कहते हैं या द्वितीयक संतति पीढ़ी। एफ वन पीढ़ी में स्वपरागण कराने से प्राप्त पीढ़ी को एफ टू पीढ़ी के नाम से जाना जाता है। या एफ वन पीढ़ी है उसमें हम क्या करवाएंगे? स्वपरागण कराने से जो प्राप्त हमें पीढ़ी होगी वो कौन सी पीढ़ी होगी? एफ टू पीढ़ी। इसके बाद में हम नेक्स्ट परिभाषा है कि प्रभावी लक्षण। ये क्या होते हैं कि प्रभावी लक्षण क्या होते हैं। विषम युग्मजी एफ वन पीढ़ी, यहाँ पर आप ये ध्यान में रखना कि जो एफ वन पीढ़ी होगी वो हमेशा विषम युग्मजी होगी, कभी भी समयुग्मजी नहीं होगी। विषम युग्मजी एफ वन पीढ़ी में एक ही लक्षण के दो कारक, मीन्स लक्षण तो एक होगा लेकिन जो कारक हैं वो दो होंगे, एक साथ उपस्थित रहते हैं। इनमें से जो कारक अपना प्रभाव, मेंडल ने जीन को क्या कहा था? कारक बोला था, अपना प्रभाव प्रकट करता है उसे प्रभावी लक्षण कहेंगे, कहते हैं। यानी जो विषम युग्मजी एफ वन पीढ़ी में एक ही लक्षण के दो कारक एक साथ उपस्थित रहते हैं, इनमें से जो कारक अपना प्रभाव प्रकट करता है उसे प्रभावी लक्षण कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? प्रभावी लक्षण। नेक्स्ट परिभाषा है अप्रभावी लक्षण की अप्रभावी लक्षण किसे कहते हैं। विषम युग्मजी एफ वन पीढ़ी में एक ही लक्षण, मतलब लक्षण तो यहाँ पर भी एक ही होगा, कारक दो होंगे, एक साथ उपस्थित भी रहेंगे, लेकिन इनमें से जो कारक अपना प्रभाव प्रकट नहीं कर पाता उसे अप्रभावी लक्षण कहते हैं। जैसे कि जो कैपिटल टी है ये किसका है? लंबाई का। जो स्मॉल टी है ये किसका है? बौनेपन का। ये कारक लंबाई का, ये कारक बौनेपन का। यानी इसमें कैपिटल टी है ये तो प्रभावी होता है, और जो स्मॉल टी है ये अप्रभावी होता है। जो कैपिटल टी है ये अपना प्रभाव प्रकट करता है, इसलिए इसे प्रभावी लक्षण के नाम से जाना जाता है। और जो स्मॉल टी है ये अपना प्रभाव प्रकट नहीं कर पाता, इसलिए इसे अप्रभावी लक्षण के नाम से जाना जाता है। इसके बाद में हम बात करते हैं समलक्षणी प्रारूप मीन्स फिनोटाइप कि फिनोटाइप क्या होता है। किसी भी जीव के भौतिक और स्वरूप को उस जीव का फिनोटाइप कहते हैं। यानी कोई भी जीव है उसको हम बाहर से देखकर या बाहर से देखकर पता लगा सकते हैं कि इस जीव का समलक्षणी प्रारूप क्या होगा। इसे क्या कहते हैं? फिनोटाइप। इसके बाद में हम नेक्स्ट परिभाषा की बात करते हैं कि समजीनी प्रारूप मीन्स जीनोटाइप क्या होता है। किसी भी जीव का आनुवांशिक संगठन जो जीनों द्वारा निर्धारित होता है उस जीव को क्या कहेंगे? जीनोटाइप। उस जीव का क्या कहेंगे उसे? जीनोटाइप। यानी यह है आनुवांशिक जो संगठन है वो किसके द्वारा निर्धारित होता है? जीनों द्वारा। मेंडल ने इसे क्या नाम दिया था? कारक। और जीन शब्द किसने दिया था? जॉनसन ने। इसके बाद में हम नेक्स्ट परिभाषा की बात करते हैं कि युग्म विकल्पी मीन्स एलील्स क्या होते हैं। एक ही लक्षण के दो या दो से अधिक रूप एक दूसरे के युग्म विकल्पी होते हैं। यानी लक्षण क्या होगा? एक के दो या दो से अधिक रूप एक दूसरे क्या होते हैं? युग्म विकल्पी होते हैं। जैसे यहाँ पर लक्षण क्या है? लंबाई का, तो ये एक दूसरे क्या होंगे? युग्म विकल्पी होंगे। यहाँ पर लक्षण तो एक है लेकिन इनके रूप क्या है? दो या दो से अधिक है। लक्षण कौन सा है यहाँ पर? लंबाई का, तो ये एक दूसरे क्या हो जाएंगे? युग्म विकल्पी हो जाएंगे, मीन्स पेयर के रूप में हो जाएंगे। युग्म का मतलब है जोड़ा, मीन्स पेयर। इसके बाद में हम बात करते हैं विपर्यासी लक्षण मीन्स विपर्यासी लक्षण क्या होते हैं। ऐसे लक्षण जिसके दो या दो से अधिक रूप हों हो वो क्या होंगे? विपर्यासी लक्षण। मेंडल ने कितने विपर्यासी लक्षणों का अध्ययन किया? सात। मेंडल ने कितने विपर्यासी लक्षणों का अध्ययन किया था? सात का। अब हम संकरण के बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे एकल संकर क्रॉस के बारे में, मीन्स एक जीन की वंशागति। एक जोड़ी युग्म विकल्पी मीन्स आपको अब यह पता है कि युग्म विकल्पी क्या होता है, के मध्य होने वाले क्रॉस को एकल संकर क्रॉस कहते हैं। यानी जो एक जोड़ी है मतलब एक पेड़ है के युग्म विकल्पी के मध्य होने वाले क्रॉस को क्या कहेंगे? एकल संकर क्रॉस कहेंगे।
एक जोड़ी युग्म विकल्पी, फॉर एग्जांपल देखते हैं कि एक जोड़ी युग्म विकल्पी कौन सा लिया है, यहाँ पर लंबाई का युग्म विकल्पी किसका लिया, लंबाई का। ये शुद्ध लंबा हो गया, ये शुद्ध बौना हो गया। इन दोनों के मध्य क्रॉस करवाएंगे। इन दोनों में सबसे पहले हम परपरागण करवाते हैं। हमेशा एफ वन पीढ़ी होती है उसमें हमेशा ये याद रखना कि परपरागण ही होगा। जो एफ वन पीढ़ी है इसमें हमेशा क्या होगा, परपरागण ही होगा। यानी जो पैतृक पीढ़ी है इसमें माता पिता आ गए, ये इनका सिंबल हो गया, नर का सिंबल ये है और माता का सिंबल ये है। ये एक दूसरे के युग्म विकल्पी हो गए। इन पर जब हम परपरागण करवाएंगे तो जो एफ वन पीढ़ी होगी वो हमें प्राप्त होगी। एफ टू पीढ़ी प्राप्त करने के लिए हमें कौन सा परागण करवाना पड़ता है, स्वपरागण। एफ वन पीढ़ी प्राप्त करने के लिए हमें पैतृक पीढ़ी में हमेशा परपरागण करवाना होगा और जो एफ टू पीढ़ी हमें प्राप्त करने के लिए, जो एफ टू पीढ़ी है हमें प्राप्त करने के लिए हमेशा स्वपरागण करवाना होगा, ये याद रखना। इन दोनों को हम स्वपरागण के द्वारा अलग-अलग कर लेंगे। अलग-अलग करने पर यहाँ पर क्या करवाएंगे हम, एफ वन पीढ़ी में स्वपरागण। तो ये जो हमें एलील प्राप्त हुए हैं यानी युग्म जो प्राप्त हुए हैं इनमें हम स्वपरागण करवा देते हैं। स्वपरागण कराते हैं तो कैपिटल टी और small T, capital T small T, capital T small T यहाँ पर लिख लेते हैं। इन दोनों को जब हम क्रॉस करवाएंगे तो कैपिटल टी कैपिटल टी प्राप्त होगा, यानी जो शुद्ध लंबा पादप प्राप्त होगा। कैपिटल टी और स्मॉल टी को जब क्रॉस करवाएंगे तो कैपिटल टी और स्मॉल टी पादप प्राप्त होगा, लेकिन ये लंबा जरूर होगा लेकिन शुद्ध लंबा नहीं होगा। जो कैपिटल टी है स्मॉल टी को जब क्रॉस करवाएंगे तो कैपिटल टी और स्मॉल टी पादप प्राप्त होगा, यह भी अशुद्ध लंबा होगा। जो कैपिटल टी है इसको स्मॉल टी से जब क्रॉस करवाएंगे तो हमें कौन सा पादप प्राप्त होगा, शुद्ध बौना। तो जैसे ऐसे हमें एफ टू पी डी प्राप्त होती है। तो समलक्षणी अनुपात कौन सा होता है कि जिसे हम बाहर से देखकर यह पता लगा सकते हैं। जैसे यहाँ पर कैपिटल टी, यहाँ पर प्रभावी लक्षण है, यहाँ पर भी प्रभावी लक्षण है, यहाँ पर भी प्रभावी लक्षण है। तो ये जो पौधे हमें प्राप्त होंगे ये हमें लंबे प्राप्त होंगे। तो जो पौधे प्राप्त होंगे तो इसको हम तीन अनुपात एक, और जो दूसरा जो पौधा प्राप्त होगा वह हमें शुद्ध बौना प्राप्त होगा। तो इसका अनुपात जो समलक्षणीय अनुपात है इसका जो अनुपात होगा वह तीन अनुपात एक होगा। और जो समजीनी अनुपात है उनको जीनी संगठनों से यह हमें प्राप्त होता है।
तो समजीनी अनुपात क्या होगा? यहाँ पर हमें एक शुद्ध लंबा पौधा प्राप्त हो गया, यहाँ पर हमें अशुद्ध लंबे प्राप्त हो गए, दो पौधे अशुद्ध लंबे प्राप्त हो गए, यहाँ पर एक शुद्ध बौना प्राप्त हो गया। तो इसका अनुपात क्या होगा? एक अनुपात दो अनुपात एक, यानी एक जो पौधा हमें शुद्ध लंबा प्राप्त हुआ है और जो दो पौधे हैं वह अशुद्ध लंबे प्राप्त हुए हैं और जो एक पौधा है वह शुद्ध बौना प्राप्त हुआ। तो इस प्रकार से यह हो गया समजीनी अनुपात means genotype. Thanks for watching my video. कल का हमारा टॉपिक होगा द्विसंकर क्रॉस। जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें हम पढ़ेंगे द्विसंकर क्रॉस के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को Cp Study को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care friends. Thank you.